आपकी ब्रेड बनाने का डो अगर ऐसा बनेगा मतलब इसी तरह का जालीदार बनेगा तो ब्रेड 100 परसेंट परफेक्ट बनेगा। Hello friends, Madhumita little kitchen में वेलकम. आज मैं बना रही हूँ बहुत ही बढ़िया सा एक मज़ेदार pav bread. सिंपल सी रेसिपी है। आज मैंने जो ब्रेड बनाऊँगी, बिल्कुल परफेक्ट इंग्रेडिएंट्स क्या क्या डाली है, मेजरमेंट सब बताऊँगी। आप लोग भी इसी तरह के अगर ट्राई करेंगे मतलब मेजरमेंट बराबर रहेगा तो आपका ब्रेड भी हंड्रेड परसेंट परफेक्ट बनेगा। तो चलो फिर शुरू करते हैं। अगर मेरे चैनल में नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो फिर शुरू करते हैं। सो डो बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक बड़ा वाला बाउल। इसमें मैं डाल रही हूँ हॉट मिल्क है। ये अगर मेजरमेंट के हिसाब से ये 150 फिफ्टी ये मिल्क है। और मिल्क ज़रूर गर्म वाला डालेंगे। अभी इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच, ये देखिए, ये वाला चम्मच से मैंने एक चम्मच ईस्ट डाल रही इसको पहले अच्छी तरह से मिला लेती हूँ ताकि ईस्ट अच्छी तरह से मिल जाएगा क्योंकि अभी मिल्क गर्म है। अभी मैंने इसमें डाल रही हूँ ये एक से डेढ़ चम्मच ही शुगर पाउडर है मतलब चीनी को मैंने मिक्सी में पीस लिया है। आप आपके हिसाब से ज़्यादा भी डाल सकते हो, आपका ब्रेड मीठा होगा। अभी इसमें डाल रही हूँ मैंने थोड़ा सा आधा चिमटी नमक। अभी मैंने डालूँगी इसमें एक कटोरी एक कटोरी इतना नहीं डालेंगे, आधा कटोरी मैंने तेल डाल रही हूँ। तेल भी डालना ज़रूरी है ताकि ब्रेड का अंदर सॉफ्ट आ जाएगा। तो अभी इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब मैंने इसमें डाल रही हूँ ये 250 ग्राम्स मैदा है। ये बिल्कुल मैंने मेजरमेंट नाप के लिया है 250 ग्राम्स मैदा है। इसको मैंने अच्छी तरह से मिला लेंगे, चम्मच से नहीं होगा, मैं हाथ से इसको अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। इसका जो ब्रेड का डो है थोड़ा सा स्टिकी होता है तो इसीलिए इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे।
अब जितना देर तक तो इसको अच्छी तरह से नीड करेंगे, उतना बढ़िया सा आपका ब्रेड बनेगा। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा मैदा ले लिया और इसी तरह के अच्छी तरह से मैंने इसको नीड करते रहेंगे। इसी तरह के ऐसे ही थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन जितना देर तक आप आटा को ऐसे ही डो को नीड करेंगे, उतना बढ़िया सा सॉफ्ट ब्रेड बनेगा। तो इसको इसीलिए ऐसे ही थोड़ा सा टाइम लेकर आटा मसलते रहना, ताकि आटा जो है बहुत बढ़िया सा सॉफ्ट बन जाएगा। ये देखिए, अभी मैंने इसको 10 मिनट तक तो इसी तरह से ऐसे ही इसको नीड किया। ये देखिए, बढ़िया सा कितना सॉफ्ट बन गया डो। इसको मैंने ऐसा ही थोड़ा सा चिकना कर लिया, तो अभी मैंने इसको रख देती हूँ। आप लोग देखना कि आपका डो इसी तरह की हुआ कि नहीं। अगर डो परफेक्ट नहीं होगा तो ब्रेड भी अच्छी तरह से नहीं बनेगा, मतलब ये फूलेगा नहीं। तो इसको मैंने क्या करूँगी, इसको मैंने एक बाउल में रख दिया और इसको ढक के मैंने अभी कम से कम एक घंटा ढक के रख देती हूँ। और कैसे ढक के रखूँगी वो मैंने बताती हूँ, ताकि आपका भी ये डो बहुत बढ़िया सा और जालीदार बनेगा। क्योंकि अभी बारिश का मौसम है, उतना टेम्परेचर ज़्यादा नहीं है, तो एक घंटे में अगर नॉर्मल टेम्परेचर में, घर की जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है उसमें अगर नहीं फूकेगा, लेकिन मैं जैसे टिप्स बताते रहती हूँ, अगर इसी तरह के आप लोग करेंगे तो आपका डो बहुत बढ़िया सा बन जाएगा। यहाँ पे मैंने लिया है एक ब्लैंकेट, मतलब जो गर्मी वाला ब्लैंकेट होता है, उसके अंदर मैंने ये बाउल को रख दिया और इसको अच्छी तरह से ढक के कम से कम एक घंटा मैंने रख देती हूँ। इसके बाद देखना ये जो डो है ये दिगुना मतलब उससे भी ज़्यादा पूरा फूल के भर जाएगा। ये देखिए एक घंटे के बाद ये देखिए डो कितना बढ़िया सा बन गया। ऐसे ही अगर डो आप लोगों को बनेगा तो परफेक्ट ब्रेड बनेगा ही बनेगा, हंड्रेड परसेंट परफेक्ट ब्रेड बनेगा। ये आप ओवन में बनाएं ऐसा फिर गैस स्टोव में बनाइए। तो फ्रेंड्स देखिए कितना बढ़िया सा डो बन गया। इसको मैंने और थोड़ा सा अच्छी तरह से मसल लेती हूँ, इसको निकाल लेती हूँ बाउल से। तो ये देखिए इसी तरह के मैंने और थोड़ा सा अच्छी तरह से इसको मसल लिया। और अभी मैंने इसको थोड़ा थोड़ा करके मतलब गोल गोल लेइए, जैसे रोटी का लेइया करती हूँ ऐसे इसी तरह से मैंने गोल गोल लेचिया बनाती हूँ और एक मैंने इसमें डाल देती हूँ। ये डो का जो लेइया बनाती है इसको भी अच्छी तरह से इसको चिकना करना है ताकि ऊपर भाग का बहुत सॉफ्ट होता है और फूकने के टाइम भी कोई क्रैक ना आ जाए। यहाँ पे मैंने एक केक बनाने का ये पॉट लिया है, इसको अच्छी तरह से मैंने पहले ब्रश कर लेती हूँ ताकि ब्रेड नीचे चिपकेगा नहीं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि ब्रेड ना चिपके नीचे। ये देखिए मैंने ऐसे गोल गोल लेये बनाई हूँ और इसके ऊपर मैंने रख देती हूँ। इसको मैंने और भी ढक के आधा घंटा ढक के रख देती हूँ। ये पूरा बन गया मेरी। अभी मैंने इसको ढक के और भी आधा घंटा ढक के, ज़रूर आधा घंटा इसको टाइम दीजिए। आधा घंटा के बाद अगर नहीं ये फूलेगा तो उसको और भी थोड़ा सा टाइम दीजिए, क्योंकि अभी ठंडी का मौसम है, मतलब अभी बारिश का मौसम ही जैसा टेम्परेचर रहेगा उतना ही फूलेगा। तो ये देखिए आधा घंटे के बाद मेरा जो डो है कितना बढ़िया सा बहुत फूल गया। इसके ऊपर मैंने अभी थोड़ा सा डाल रही हूँ, ये मिल्क लिया है, मिल्क के ब्रश कर रही हूँ ताकि इसके ऊपर कलर बहुत बढ़िया सा आएगा। इसके ऊपर आप एक भी डाल सकते हो, मतलब एक का येलो परसेंट भी डाल सकते हो, लेकिन मैंने एक नहीं डाल रही। इसमें एक डालने से भी कलर बहुत बढ़िया सा आता है। ये देखिए मैंने मिल्क ब्रश कर लिया। अभी मैंने यहाँ पे प्रीहीट करके रखी थी ये कढ़ाई, कढ़ाई के ऊपर रेती डाल के थोड़ा सा मैंने 10 मिनट पहले इसको गर्म कर लिया था। प्रीहीट करना भी बहुत ज़रूरी है, अगर ये कढ़ाई को मतलब रेती को प्रीहीट नहीं करेंगे तो ये ब्रेड फूलेगा नहीं। तो अभी मैंने इसको ढक के आधा घंटा कम से कम टाइम तो लगेगा, आधा घंटा इसको गैस पूरा कम कर दिया। इसको आधा घंटा ढक के मैंने रख दी। तो बीच में बिल्कुल एक बार भी चेक नहीं करना है। अभी देखिए मैंने खोल रही हूँ, ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ गया, ब्रेड भी कितना बढ़िया सा फूल गया, मज़ा आ गया ना। अगर बीच में खुलते खुलते अगर चेक करते रहेंगे कि पका कि नहीं फूल रहा है कि नहीं, तो क्या होगा, उसका अंदर का जो टेम्परेचर है हीट का, तो ये ज़्यादा कम ज़्यादा होता रहता है। तो इसीलिए मैं सजेस्ट करूँगी कि अगर ब्रेड जब बनेगा तो बिल्कुल बीच में खुल के नहीं देखना है। अभी मैंने इसके ऊपर डाल रही हूँ थोड़ा सा बटर मेल करके इसके ऊपर ब्रश कर लिया ताकि देखने में बहुत बढ़िया सा लगेगा। अभी मैंने इसको ढक के थोड़ा सा मतलब 10 मिनट तक इसको ढक के रख देती हूँ और पूरा ठंडी भी हो जाएगा। ठंडी होने से पहले अगर ये निकलेगा तो ये अच्छा नहीं लगेगा।
आप देखिए कितना बढ़िया सा लग रहा है ना, कितना परफेक्ट सॉफ्ट स्पंजी pav bread बन गया। एक तोड़ के भी दिखाती हूँ आप लोगों को। देखिए कितना बढ़िया सा सॉफ्ट सुई में परफेक्ट हंड्रेड परसेंट परफेक्ट ये pav bread बनी है और वो भी कढ़ाई में। ये देखिए मैंने एक तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये ऊपर का जो कलर है बहुत बढ़िया सा है, नीचे का भी कलर देखिए कितना बढ़िया सा, ऊपर का भी कलर बहुत बढ़िया सा आया है, नीचे भी की कलर बहुत बढ़िया सा आया। और ये देखिए कितना सॉफ्ट बनी है ये ब्रेड। तो ब्रेड बनाने के पहले सबसे पहले डो की तरफ ध्यान देना है। अगर डो परफेक्ट बनेगा तो ऐसे ही जालीदार डो बनेगा तो आपका ब्रेड हंड्रेड परसेंट परफेक्ट बनेगा। आई होप आप लोगों को ये वाला रेसिपी पसंद आया। आप लोग भी घर में ट्राई करीजिए, बहुत ही बढ़िया सा रेसिपी है। एक बार बनाओगे तो बार बार बनाने का मन करेगा, सुई में बहुत बढ़िया सा रेसिपी। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही न्यू रेसिपी देखने के लिए, और बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि ऐसा ही न्यू रेसिपी देखने के लिए सबसे पहले आपको मिलेगा। सब लोग अच्छे रहे, खुश रहे, बाय बाय।